दोस्तों, जिन लोगों के घरों में भी अब tata sky का कनेक्शन लगा हुआ, उनकी टीवी स्क्रीन अब बदल चुकी होगी, क्योंकि उनका जो tata sky का जो लोगो आता था उनकी टीवी स्क्रीन के राइट कॉर्नर पर, अब वो आता होगा Tata Play के नाम से, क्योंकि अब tata sky बन चुका है Tata Play. अब यहाँ पर काफ़ी सवाल उठ के आ रहे हैं कि हमारा जो tata sky का कनेक्शन है क्या वो बंद हो जाएगा, हमें नया Tata Play का कनेक्शन लेना पड़ेगा, या हमारी जो भी हम रिचार्ज करते थे वो क्या अब हमें Tata Play में कन्वर्ट कराना पड़ेगा। तो दोस्तों, अगर आपके भी यही सवाल है तो आप इस वीडियो को लास्ट तक देखिए, जिसमें मैं आपको इन सभी सवालों के जवाब को मैं देने वाला हूं। तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है मनीष, आप देख रहे हैं Decode manish. तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले दोस्तों, अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही साथ नीचे दिए गए बेल को भी प्रेस कर लें, जिससे मेरी वीडियो नोटिफिकेशन आप तक पहुँच सके। तो चलिए दोस्तों, बात करते हैं Tata Sky, oh sorry Tata Play के बारे में। यानी कि अब tata sky बन चुका है Tata Play, जो कि 27 जनवरी को रीलॉन्च हुआ है, यानी कि रीब्रांड किया गया है tata sky को, अब बन गया है वो Tata Play. अब सवाल यहाँ पे काफ़ी लोगों के ये आ रहे थे मेरे पास कि हमारा जो सेटअप बॉक्स है या हमारा जो कनेक्शन है वो क्या अब चेंज हो जाएगा, या हमारे जो tata sky की जो सर्विस यूज़ हो रहे थे या हम जो भी रिचार्ज करा रहे थे, या क्या वो चेंज हो जाएगा हमारे Tata Play में। अब एक एक करके इन सभी सवालों के आपको मैं जवाब देता हूँ। तो सबसे पहली चीज़, जो आपकी tata sky का कनेक्शन आपके घर में लग रहा था उस वो एज it is रहेगा। आपका जो सिर्फ कंपनी की ब्रांडिंग चेंज हुई है, यानी कि जो tata sky था वो अब Tata Play बन चुका है। इसी तरीके से टाटा जो पहले tata sky binge थी, अब वो Tata Play binge सर्विस हो चुकी है। अब बात करते हैं दोस्तों tata sky की, ओ सॉरी Tata Play के बारे में। यानी कि अब tata sky बन चुका है Tata Play, यानी कि कंपनी ने अपनी रीब्रांड किया है अपने आप को, और अब tata sky की जगह अब वो Tata Play के नाम से जाना जाएगा। सर्विस वही रहेगी, फंक्शंस वही रहेंगे, वही आपको चीज़ें मिलती रहेंगी जो आपको एज it is मिलती रही हैं। जिस तरीके से जैसे कि अब काफ़ी लोगों के सवाल ये आ रहे थे कि हमारा घर में tata sky का कनेक्शन लगा हुआ है, क्या ये अब हमारा काम नहीं करेगा, हमें tata sky का कनेक्शन लेना पड़ेगा? तो ऐसा नहीं है। आपका जो भी tata sky का कनेक्शन लगा हुआ था वो आपके Tata Play के नाम से अब जाना जाएगा, और वही सर्विस आपकी जो tata sky पे चलती थी वही आपकी Tata Play पे भी काम करेगी। दूसरा सवाल, क्या हमें इसका जो रिचार्ज हम tata sky में करते थे वो Tata Play में भी करना पड़ेगा या हमारे को अलग से Tata Play का रिचार्ज करवाना पड़ेगा? तो ऐसा नहीं है। जो आप tata sky का कनेक्शन में जो रिचार्ज कराते थे, जो भी आपका मंथली पैक था, वो भी एज it is आपका Tata Play में चलता रहेगा। उतने का ही रिचार्ज जितने का आप पहले कराते थे उतना ही आप Tata Play में रिचार्ज करेंगे। तीसरा सवाल, tata sky का जो हमारा सेटअप बॉक्स है क्या वो अब काम नहीं करेगा? तो ऐसा नहीं है, सिर्फ ब्रांडिंग चेंज हुई है, थोड़े से ग्राफिक्स चेंज किए गए हैं, लोगो चेंज किया है कंपनी ने। बस जो सर्विस है, जो आपका सेटअप बॉक्स है, चाहे आपका डिश है, चाहे आपकी वो कनेक्टिविटी है, जो आपकी सैटेलाइट है, वो सब कुछ सेम है। बस कंपनी ने अपनी ब्रांडिंग चेंज करी है। सिर्फ tata sky जो था वो Tata Play के नाम से जाना जाएगा, उसका लोगो चेंज किया गया है। कुछ टीवी की स्क्रीन के ऊपर आप देख रहे होंगे कुछ अलग से ग्राफिक्स आने लग रहे होंगे। आपने अपनी टीवी स्क्रीन पर भी देखा होगा जो Tata Play, जो tata sky का लोगो होता था वो अब Tata Play के नाम से वहाँ पे शो हो रहा होगा।
तो जो आपका जो रिचार्ज था, जो आपकी सर्विस थी, वो एज it is same रहेंगी। आपका जो सेटअप बॉक्स था वो भी चेंज नहीं होगा, वो भी सेम ही रहेगा। चौथा सवाल, जहाँ आप tata sky का ऐप इस्तेमाल करते थे तो उसकी जगह आपको इस्तेमाल करना पड़ेगा tata play का ऐप। उसकी इसी तरीके से आप जहाँ पर अगर कंप्यूटर या लैपटॉप पे यूज़ करते थे tata sky की वेबसाइट, उसकी जगह आपको इस्तेमाल करना है tata play डॉट कॉम, यानी कि उसकी वेबसाइट भी अब चेंज हो चुकी है, उसका एड्रेस भी चेंज हो चुका है। तो इसीलिए आप अगर वेब पे यूज़ कर रहे हैं, यानी कि आप पीसी लैपटॉप पे यूज़ कर रहे हैं, तो आपको सर्च करना है tata play डॉट कॉम। और अगर मोबाइल ऐप में यूज़ कर रहे हैं, यानी कि ऐप में यूज़ कर रहे हैं, तो आपको अपने गूगल प्ले स्टोर पे जाके आपको Tata Play का ऐप इंस्टॉल करना पड़ेगा और जो सेम यूज़र आईडी लॉगिन आपने tata sky में बना रखा था वही वहाँ पर वो यूज़ होगा, आपको कुछ अलग से क्रिएट करने की ज़रूरत नहीं है। तो इसी तरीके से फिर भी फिर भी मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, अदरवाइज़ आप खुद भी इसे गूगल प्ले स्टोर से आप डाउनलोड और इंस्टॉल कर सकते हैं। तो दोस्तों आशा करता हूँ इन सभी सवालों के जवाब आपको मिल चुके होंगे। अगर फिर भी आपका कोई सवाल है इससे रिगार्डिंग तो आप मेरे से कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो चलिए दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही। अगर वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों में शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।